ओम नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Adarsh Dharam सनातन धर्म के आओ मानस पढ़ना सीखें के अगले अंक में। पिछली बार हम लोगों ने विराम दिया था दोहा नंबर एक सौ उनतीस पर और अब उससे आगे। तो बिरचिउ मग महु नगर तेहि सतजो जन विस्तार, श्रीनिवासपुर ते अधिक रचना विविध प्रकार, रचना विविध प्रकार। बसहि नगर सुंदर नर नारी, जनु बहु मन सिजरति तनुधारी। तेहि पुर बसई सील निधि राजा, अगणित हय गय सेन समाजा। सत सुरेश सम विभव बिलासा, रूप तेज बल नीति निवासा। विश्वमोहिनी तासु कुमारी, श्री विमोह जिसु रूप निहारी। सोई हरि माया सब गुण खानी, शोभा तासु की जाई बखानी। करई स्वयंवर सो नृप बाला, आए तहाँ अगणित मही पाला। मुनि कौतुकी नगर तेहि गयऊ, पुरबासिन सब पूछत भयऊ। सुनि सब चरित भूप ग्रह आए, करि पूजा नृप मुनि बैठाए। तो जब भगवान विष्णु के यहाँ से महर्षि नारद चलते हैं तो रास्ते में भगवान की माया से प्रेरित एक बहुत बड़ा नगर वहाँ पे दिखता है, जिसका सौ योजन में विस्तार था, जिसकी सुंदरता देखते नहीं बन पा रही थी, जो भगवान श्री नारायण के विष्णु लोक के बराबर सुंदर नगर लग रहा था, जहाँ पर बहुत सारे सुंदर सुंदर स्त्री पुरुष रह रहे हैं, जैसे कि हजारों कामदेव और रति मनुष्यों का रूप रख करके वहां रह रहे हों। उस नगर के राजा का नाम शीलनिधि होता है, जिनके अगणित है गए सेन समाजा, जिनकी बहुत बड़ी सेना, हाथी घोड़ा गाय सब, जिनके यहाँ सब धन धान्य से परिपूर्ण राज्य है। जैसे सैकड़ों सुरेश, सुरेश मतलब देवताओं के राजा इंद्र से भी रूप तेज और बल बुद्धि में वो राजा बड़े दिख रहे थे। उनकी पुत्री का नाम विश्व मोहिनी नाम की उनकी पुत्री होती है और जिस जिनका भगवान की माया से इतनी रूपमती, इतनी सुंदर कन्या है, उनको उसी कन्या का नारद क्या देखते हैं कि उसका वो राजा स्वयंवर कर रहे हैं। तो लोगों से बातचीत करके पूछते हैं कि ये कौन है, क्या है। तो सबने बताया कि यहाँ के राजा अपनी पुत्री का स्वयंवर कर रहे हैं और बड़े-बड़े देशों के सभी राजा वहाँ पे स्वयंवर में भाग लेने के लिए आए हुए हैं। अब जो नारद जी हैं, तो नारद जी के मन को चैन कहाँ होता है, वो तो सब जगह पहुँचते हैं, बिना बुलाए पहुँचते हैं। तो नारद जी वहाँ भी पहुँच गए। अब नारद जी को देख करके वहाँ के राजा ने नारद जी की पूजा की। ब्राह्मण ऋषि हैं, उनको अपने सिंहासन पे बैठा करके और उनकी आरती उतारी, उनके चरण धोए, उनकी पूजा की। फिर क्या किया कि आनी दिखाई नारदहि भूपति राजकुमारी, कहु नाथ गुण दोष सब यही के हृदय विचारी, यही के हृदय विचारी। अब नारद जी को देखकर उनकी पूजा पाठ करके उनको स्वागत सत्कार करके फिर राजा अपनी पुत्री को बुलाते हैं और उसका हाथ दिखाते हैं कि हे मुनिराज, इसके गुण दोष बताइए। देखी रूप मुनि बिरति बिसारी, बड़ी बार लगी रहे निहारी। लक्षण तासु बिलोकी भुलाने, हृदय हरस नहीं प्रकट बखाने।
जो यही बरई अमर सोई होई, समर भूमि तेहि जीतन कोई। सेवहि सकल चराचर ताही, बरई सील निधि कन्या जाही। लक्षण सब बिचारी उर राखे, कछुक बनाई भूप सन भाखे। सुता सुलक्षण कही नृप पाही, नारद चले सोच मन माही। करहु जाई सोई जतन बिचारी, जेहि प्रकार मोहि बरे कुमारी। जप तप कछु न होई तेहि काला, हे विधि मिले कवन विधि बाला। अब नारद जी ने जब कन्या को देखा तो एक टक देखते रह गए। नारद जी भूल गए कि वो एक ऋषि हैं, देवताओं के ऋषि हैं, ब्रह्मा जी के पुत्र हैं, भगवान नारायण के भक्त हैं। सब कुछ भूल गए, बस उस स्त्री को ही देखते रह गए। उनके लक्षण जो उन, उन्होंने पढ़ा उसमें उन, उन बताया कि देखो जो इसका पति होगा वो ऐसा अजर अमर पति है जिनको कोई न तो समर भूमि में कोई उनसे जीत नहीं सकता। पूरे संसार के सभी चर अचर प्राणी जिनका जिनकी सेवा करते हैं, उस महापुरुष को शील निधि की कन्या का विवाह होगा। उनके जो और लक्षण थे कुछ बताए, कुछ अपने मन में छिपाए, कुछ बना करके बताए। इस तरह से बता करके नारद जी वहां से चलते हैं और चल करके अब उनके मन में एक ही विचार बनता है कि किस प्रकार क्या उपाय किया, किया जाए कि ये कुमारी हमारे साथ हमको बर ले, हमारे साथ विवाह कर ले। जप तप सब भूल गए नारद जी उस समय, और बस उनके दिमाग में एक ही चीज है कि किस प्रकार से ये जो कन्या है वो हमारे साथ विवाह कर ले। तो ये ही अवसर चाहिए परम शोभा रूप विशाल, जो बिलो गिरी कुंवरी तब मेले जयमाल। अब नारद जी यही सोचते हैं कि अगर इस समय क्या चाहिए, अगर मैं सबसे ज़्यादा सुंदर हूँ, अगर मैं ऐसा मेरा रूप हो जाए जिसको देख करके राजकुमारी हमारे रूप पे रीझ जाए और पसंद कर ले और अपनी जयमाला हमारे गले में डाल दे। तो हरि सन मांगऊं सुंदरताई, होई जात गहरु अति भाई। मोरे हित हरि सम नहीं को, यही अवसर सहाय सोई हो। बहु विधि विनय कीन तेहि काला, प्रगट्यो प्रभु कौतुकी कृपाला। प्रभु बिलोकी मुनि नयन जुड़ाने, होई काज हिय हिये हरसाने। अति आरती कही कथा सुनाई, करहु कृपा करी होहु सहाई। आपन रूप देहु प्रभु मोही, आन भांति नहीं पावहु ओही। जेहि विधि होई नाथ हित मोरा, करहु सो बेगी दास मैं तोरा। निज माया बल देखि विशाला, हिय हसी बोले दीन दयाला। अब नारद जी अपने मन में सोचते हुए उनके मन में विचार आता है कि भगवान नारायण विष्णु जी से सुंदर कोई नहीं है और मैं और वह मैं उनका भक्त हूँ और मैं उनसे कोई चीज़ मांगूंगा वो कभी मना नहीं कर सकते। मेरे लिए उनसे ज़्यादा मेरा सहायक कोई नहीं बन सकता है। यह विचार करके विविध प्रकार की प्रार्थनाओं के साथ भगवान नारायण की वो प्रार्थना करते हैं। और जब उनकी इतनी बड़ी प्रार्थना, इतनी दिल से पुकार पे भगवान नारायण वहाँ पर प्रकट हो जाते हैं। उनको देख करके नारद जी बहुत प्रसन्न होते हैं। उनकी आंखों में खुशी की चमक देखते बन पड़ती है। फिर वो भगवान से, भगवान नारायण से कहते हैं कि हे नारायण, आप अपना रूप मुझे दे दो जिससे उस कन्या का विवाह हमारे साथ हो जाए। और ऐसा कह कर के वो हाथ जोड़ करके भगवान के सामने नतमस्तक हो जाते हैं। भगवान विष्णु ने देखा कि नारद हमारी माया में पूरी तरह फंस चुके हैं, तो फिर उनसे हंस करके बोलते हैं कि जेहि विधि होई परम हित, नारद सुनहु तुम्हार, सोई हम करब न आन कछु, बचन नम्रखा हमार, बचन नम्रखा हमार। भगवान कहते हैं कि हे नारद, मैं वही काम करूंगा जिसमें तुम्हारा हमेशा भला हो। मैं ये ये सत्य कहता हूँ, हमारा वचन कभी झूठा नहीं हो सकता। तो कुपथ माग रुज व्याकुल रोगी, बैदन देई सुनहु मुनि जोगी। यही विधि हित तुम्हार मैं ठयऊ, कहियस अंतरहित प्रभु भयऊ। माया विवश भये मुनि मूढ़ा, समुझी नहीं हरि गिरा निगूढ़ा। गवने तुरत तहारि सिराई, जहाँ स्वयंवर भूमि बनाई। निज निज आसन बैठे राजा, बहु बनाव कर सहित समाजा। मुनि मन हरस रूपयति मोरे, मोहित जी आनी बरही न भोरे। मुनि हित कारण कृपा निधाना, दीन कुरूपन जाई बखाना। सो चरित्र लखी काहू न पावा, नारद जानी सबही सिरुनावा। अब नारद जी की व्याकुलता को देखकर भगवान ने उनको एक सही बात बताया कि जिस तरह से तुम हमारे भक्त हो तो हम तुम्हारे कल्याण का ही काम करेंगे। और ऐसा कह करके भगवान अंतर्ध्यान हो गए। माया के वशीभूत हुए नारद ऋषि मूर्ख बन गए और उनको भगवान की जो एक वाणी समझ में नहीं आई। तो वो वहाँ से ऋषि चलते हैं, जहाँ पर स्वयंवर भूमि है वहाँ पर नारद जी पहुँचते हैं और उनको ये मन में है कि हमारे जैसा रूपवान कोई है ही नहीं, तो वो राजकुमारी मेरे अलावा किसी और के गले में जयमाला डाल ही नहीं सकती। ये उनके अंदर एक अभिमान भी और मान भी था। अब भगवान ने साथ में थोड़ा सा ये कर दिया कि माया के उनको जो कुरूप दिया, उस कुरूप को और कोई नहीं देख रहा था। वहां उपस्थित सभी राजा लोग नारद ऋषि को नारद ऋषि ही दिख रहे थे, उनको नारद ऋषि के अलावा कुछ नहीं दिख रहे थे। उनका सब लोग सम्मान कर रहे थे। नारद जी समझ रहे हैं कि हमारे पास तो भगवान विष्णु का रूप है, हमसे ज्यादा कोई सुंदर नहीं है, तो राजकुमारी की शादी तो मुझसे ही पक्की है। तो रहे तहां दुई रुद्रगण, तेजा नहीं सब भेउ, विप्र भेष देखत फिरही, परम कौतुकी तेउ। उस समाज में ही दो भगवान शंकर के दो गण वहां पर ब्राह्मणों का रूप बना करके वहां घूम रहे थे और उनको सब कुछ पता था कि ये नारद जी क्या-क्या कर्म कर रहे हैं। और इस तरह से वो देख करके कौतुक बस खिलवाड़ में इधर उधर घूम रहे थे। और वहां पे नारद जी अपने वहां जहां स्वयंवर में सभी राजा लोग बैठे, वहां उचक उचक करके बीच बीच में बैठते जा रहे हैं। तो अब हम इसी मोड़ पर दोहा नंबर 133 पर विराम देते हैं और अगली कथा अगले अंक में। जय सियाराम।